प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है। क्लास 11 के मैथ्स की ट्रिग्नोमेट्री की सीरीज चल रही है, PRELIMINARIES LECTURE 5 आज के क्लास में डिस्कस करेंगे। डिस्कस होने वाला है Complementary Angle पे उसके एप्लीकेशन। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, डिस्कस करते हैं इस चैप्टर को। तो बच्चों आप स्क्रीन पे देख सकते हैं आज का टॉपिक होने वाला है Complementary Angle और उसके Applications. क्या है Complementary Angle में, ये सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे और उसके Applications के बारे में जानेंगे एक एक करके। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं कि Complementary Angle के जो फॉर्मूलाज है उनका लिस्ट मैंने यहाँ बना के आपको प्रोवाइड कर दिया है। ये है Complementary Angle फॉर्मूला, आप आसानी से देख के समझ सकते हैं, लेकिन इसे एक्सप्लेन करना ये काम मैं आज कर दूंगा। फॉर्मूलाज एक्सप्लेन करने के बाद इसे समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये एक ब्रिज बनाने वाला है। टेन की पढ़ाई हमारी यहाँ कंप्लीट होती है और 11 का जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है उन दोनों के बीच में एक कनेक्टेड लिंक है जिसे हम लोग कहते हैं एसोसिएटिव एंगल। ये क्लास 11 में भी प्रेजेंट नहीं है, क्लास 10 में भी प्रेजेंट नहीं है, लेकिन इसे हम लोग क्लास 11 में डिस्कस करते हैं। इस चैप्टर को हम लोग अपने अगले पार्ट में करेंगे। इसे मैं प्रिलिमिनरी 6 करके बुलाऊंगा, लेकिन दरअसल ये 10 के कंप्लीट होने के बाद की चीज़ है। इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना मेन कोर्स जो हमें पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज और जानते हैं ये फॉर्मूलाज क्या क्या है। पहला फॉर्मूला कहता है sine 90 degree minus theta is equals to cos theta, यानी कि 90 माइनस थीटा अगर आप लिखते हैं साइन पर तो उसका रिजल्टेंट वैल्यू होगा कॉस थीटा। यहाँ नोट कीजिए साइन 90 के साथ कौन माइनस है, थीटा माइनस है, तो रिजल्ट में कॉस कौन है, थीटा। दरअसल ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है बच्चों में। देखिए अगर मैं लिखूं साइन 40 डिग्री तो इसका रिजल्ट कॉस में कितना होगा, I hope कि आप लोग बता पाएंगे। 40 अगर यहाँ है तो आप लोग बोलेंगे कि सर यहाँ भी 40 होगा जैसा कि इसमें दिख रहा है। आंसर है नहीं। अगर यहाँ 40 है तो 40 का Complementary Angle कितना होता है, 40 का Complementary Angle होता है 50 डिग्री। कैसे पता चला? जो भी एंगल मैं आपको प्रोवाइड करूंगा उसे 90 से माइनस कीजिए, आपको जो रिजल्ट मिलेगा वो होगा Complementary Angle. अगर मैंने 40 प्रोवाइड किया तो 40 माइनस कीजिए, 90 माइनस 40 हो गया 50, तो कॉस 50 डिग्री। एक्चुअली बच्चे इस फॉर्मूला के साथ जब इस चीज़ को रिलेट करते हैं तो बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। कहते हैं कि सर साइन 90 माइनस थीटा होने पे कॉस थीटा होता है, यानी साइन में 90 के साथ जो माइनस हुआ है वो यहाँ पर आता है। जी बिल्कुल वही आता है। अगर आप इसे चेक करोगे तो इस 40 को हम लोग लिख सकते हैं 90 माइनस 50, तब ना 40 होगा साइन में, साइन में तो इसका रिजल्ट क्या होगा, कॉस 50 डिग्री। देखिए मैच किया ना, यहाँ पर थीटा होने पे थीटा। लेकिन अगर हमें डायरेक्टली निकालना है तो हम कैसे करेंगे, मैं आपको दूंगा साइन 40 डिग्री, आप उसे डायरेक्टली कन्वर्ट करोगे, साइन का कर दोगे कॉस और 40 का कर दोगे 50, मतलब जो भी एंगल प्रोवाइडेड है उसका Complementary Angle यहाँ पर पुट कर दोगे।
तो हमें इस तरह से इस चीज़ को समझना है कि अगर मैं आपको कॉस दूंगा तो वो किस में ट्रांसफॉर्म होगा, साइन में। ये जो वैल्यू दी गई है इस वैल्यू को आपको सोचने की जरूरत नहीं है। आपको याद रखिए यहाँ पर जो भी एंगल प्रोवाइड किया जाएगा उसका Complementary Angle आप यहाँ पर पुट करोगे। तो साइन किस में ट्रांसफॉर्म होगा, साइन ट्रांसफॉर्म होगा कॉस में और कॉस ट्रांसफॉर्म होगा साइन में, वाइस वर्सा। इस तरह से टेन किस में ट्रांसफॉर्म होगा, कॉट में, और कॉट किस में ट्रांसफॉर्म होगा, टेन में। यह है इस फॉर्मूले का निचोड़ जो आपको समझना है। मैं चलिए आपको कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा देता हूं इस पे से। सपोज आप देख सकते हैं कि कोसेक सेक में होगा, सेक कोसेक में होगा। मैं इसी पर एक क्वेश्चन करवाता हूं। अगर मैं आपको दे दूं कि कोसेक 23 डिग्री है तो इसका Complementary Angle कितना होगा? ऑब्वियसली कोसेक का हम क्या कर देंगे, मैंने अभी बताया सेक करेंगे। अब यहां पर कितना एंगल लिखेंगे, 90 में से इसे 23 को माइनस कर दीजिए, कितना रिजल्ट आएगा, सेवन देने पर ये हो गया 30 और 6 यानी 67, तो ये हो गया 67 डिग्री। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या मैं मीन करना चाह रहा हूं इससे। बस एक चीज़ आप लोगों को रिवाइज करवा देनी है, साइन कॉस में होगा, कॉस साइन में होगा, टेन कॉट में होगा, कॉट टेन में होगा, कोसेक सेक में होगा, सेक कोसेक में होगा। क्लियर हो चुका है। और जो भी एंगल प्रोवाइड किया जाएगा उसका Complementary Angle, Complementary Angle का मतलब ही होता है 90 माइनस करना। क्लियर हो चुका है। बस यही इस चैप्टर के फॉर्मूलाज हैं। तो कुछ Applications हम लोग कर लेते हैं। आप एक क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पे, साइन 50 डिग्री नहीं दिया गया है, डिग्री है, डिवाइडेड बाय कॉस 40 डिग्री, क्या होगा इसका रिजल्ट? तो इसका जो रिजल्ट वैल्यू है वो वन। कैसे निकालेंगे ध्यान से समझिए। मैं साइन, अब इसमें आप टारगेट करो कि इधर इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त कि इधर आप साइन को कन्वर्ट करोगे और आप टेन को, साइन कॉस को कन्वर्ट करोगे, दोनों को कन्वर्ट नहीं करोगे। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन में जैसे कि हम देख पा रहे हैं साइन 50 डिग्री है डिवाइडेड बाई कॉस 40 डिग्री है। आपको पता है 50 40 किसी का भी वैल्यू आपको नहीं पता है, तो आप टारगेट कर लो कि आप साइन को कॉस में ट्रांसफॉर्म करोगे। अगर आप साइन को कॉस में ट्रांसफॉर्म करोगे तो साइन का आप सिंपली लिख दोगे कॉस। अब सवाल उठता है 50 का कॉम्प्लीमेंट्री कितना होगा, 90 माइनस करो कितना होगा 40, तो यहाँ 40 लिख दो। और नीचे में भी देखिए कॉस 40 है, cos 40 by cos 40 cancel होके हो गया 1। कितना ईजी है ना, आसान लगा। एक और एप्लीकेशन मैं आपको करवा देता हूँ, ये एप्लीकेशन 2 है। tan 60 दिया गया है, मैं इस क्वेश्चन को पहले लिख देता हूँ, tan 60 degree into sec 50 degree divided by cosec 40 degree. इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब यहां पर अगर आप ये सोच रहे हो कि इसमें हम किसको किस में ट्रांसफॉर्म करें, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आपको पता है कि सेक कोसेक में होता है, राइट, और कोसेक सेक में होता है, तो आप इन्हीं दोनों को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो। टेन को ट्रांसफॉर्म करके कोई लाभ नहीं होने वाला। क्लियर? और आपको ये भी पता होगा कि tan 60 की एग्जैक्ट वैल्यू हम लोगों को पता है, मैंने आप लोगों को पढ़ा पढ़ा दिया है ये बात, तो वहां से आपको इसको पुट करना है। tan 60 की वैल्यू यहाँ पर पुट करने के बाद मैं सेक को कन्वर्ट करता हूँ कोसेक में। आप चाहे तो कोसेक को भी कर सकते हैं। अब 50 का सेक को मैंने कर दिया कोसेक, 50 का कितना होगा 40 डिग्री।
डिवाइडेड बाई नीचे भी है कोसेक 40 डिग्री, कैंसिल हो चुका है। तो जो भी यहाँ पर tan 60 का वैल्यू है वही आपका रिजल्टेंट होगा। अब tan 60 कितना होता है, अगर ये याद नहीं आ रहा है तो tan 60 की वैल्यू निकालने का तरीका मैंने आप लोगों को सिखाया था। ये सिंपल सा होगा sine 60 by cos 60, याद आ रहा है कैसे मैंने सिखाया था आप लोगों को टेबल में। अब साइन 60 आपको पता है कि 0 1 2 3 आएगा, राइट, तो वहाँ थ्री बाई, तो ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू और ये होगा हाफ, यानी कि इसकी कैंसिलेशन से निकलेगा रूट थ्री, तो ये वैल्यू होने वाली है रूट थ्री। कितने आसानी से मैंने कैलकुलेट किया। अगर आपको ये समझने में दिक्कत हो रही है, इसका मतलब आप लोगों ने हमारी जिस जिसमें हम लोगों ने वो टेबल बनाना सिखाया था वो पार्ट मिस किया है। प्रिलिमिनरी सीरीज को पूरा कंप्लीट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस सीरीज को कंप्लीट करने के बाद आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो रिजल्टेंट वैल्यू क्या निकल के आया, सिर्फ रूट थ्री। आसान लगा, समझ आया? ये थी हमारी आज की वीडियो, इसमें मैंने आप लोगों को Complementary Angle समझाया और उसके Applications करवाए। आज के इस वीडियो के एंड तक आई होप कि आप लोगों को क्लियरिटी मिल चुकी होगी कि Complementary Angle मतलब क्या होता है। हमारा अगला जो चैप्टर है, या कह सकते हैं कि PRELIMINARIES का जो सिक्स्थ वीडियो है, जिसे मैंने पहले ही बताया कि ये एक ब्रिज है दोनों 10 और 11 के बीच में, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एसोसिएटिव एंगल को। क्या होता है एसोसिएटिव एंगल, कैसे डिस्कस करते हैं उसे, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है वो। जानने के लिए हमारे अगले वीडियो में मिलिए। मैं आज आप लोगों को अनाउंसमेंट कर देता हूँ, मंडे, ट्यूसडे बाद देके वेडनेसडे, थर्सडे बाद देके फ्राइडे, सप्ताह में 3 दिन हम आपको क्लास 11 के वीडियोस के साथ मिलेंगे। क्लास 11 के मैथ्स की जो सीरीज़ चल रही है अभी फ़िलहाल ये 3 दिन करवाई जाएगी। अगर आप लोगों के रिस्पॉन्स अच्छे रहें तो बिल्कुल रिमेनिंग 3 दिन में भी मैं आप लोगों को ऑल्टरनेटिव सब्जेक्ट्स पढ़ाना स्टार्ट करूंगा। सॉरी, सब्जेक्ट्स नहीं, सब्जेक्ट से मेरा मतलब था कि मैथ्स के एक ब्रांच मैंने ट्रिग्नोमेट्री यहाँ पढ़ाया है, दूसरे ब्रांच को मैं ऑल्टरनेटिव डेज में पढ़ाऊंगा। डिपेंड करता है कि आप लोग इस वीडियो को कितना शेयर करते हैं, कितने इस पे व्यूज़ आते हैं, कैसे ये सीरीज़ चल रही है। अगर बहुत अच्छी सीरीज़ चलने लगी, बिल्कुल आप लोगों के लिए सीरीज़ कंटिन्यू की जाएगी और एग्रेसिवली सप्ताह में 7 दिन में आप लोगों को पढ़ाया जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो बिल्कुल इस वीडियो को अपना प्यार बनाए रखें, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then do take care.